Hello everyone, welcome to my class. आज आप लोगों के लिए मैं बहुत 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 इंटरेस्टिंग ट्रिक लेके आया हूँ मैथ्स के लिए कि comparing Fractions होते हैं दो, उनको कैसे हम कंपेयर करेंगे, क्योंकि अलग-अलग कंपेयर होते हैं, कौन कैसे बताएंगे बहुत जल्दी से कि कौन सा बड़ा फ्रैक्शन है कौन सा वाला छोटा है इनमें से। तो देखिए ऐसा ही एक क्वेश्चन एक हमारे पास है आज फाइव बाई सिक्स एंड हमारे पास दो फ्रैक्शन है थर्टीन बाई फिफ्टीन। अब देखिए इन दोनों को हमें कंपेयर करना है कि कैसे बताएंगे कि ये कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है। तो इसको हम इजीली कैसे कर सकते हैं, ध्यान दीजिए इजीली कैसे कर सकते हैं। सबसे पहली चीज हमें क्या चेक करना है, इन दोनों का डिनोमिनेटर चेक करना है। डिनोमिनेटर अगर बराबर है तब कोई दिक्कत नहीं है, अगर डिनोमिनेटर इनका बराबर आ रहा है तब हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम न्यूमरेटर से चेक कर लेंगे कौन सा बड़ा है। जो भी न्यूमरेटर बड़ा होगा वही फ्रैक्शन बड़ा होगा। लेकिन यहाँ पर एक मेन चीज़ है कि यहाँ पर डिनोमिनेटर है वो अलग-अलग है, एक सिक्स है और एक फिफ्टीन है। अब हम कैसे करेंगे, तो अब देखिए सेकंड स्टेप हमारी क्या होगी, छः और पंद्रह का आप क्या निकाल लीजिए, इन दोनों का आप एलसीएम फाइंड कर लीजिए कितना होगा। इन दोनों का अगर एलसीएम आपने फाइंड कर लिया है, एलसीएम आपने फाइंड कर लिया है कितना आएगा, इन दोनों का एलसीएम आ गया हमारे पास तीस। अब क्या करना है, जो हमारे पास एलसीएम आया ना उसको हमें दोनों के डिनोमिनेटर में वो चाहिए सेम। दोनों में अगर ये लाने के लिए हमें किससे किसको गुना करना पड़ेगा, ये देखिए जैसे फाइव बाई सिक्स है, इसको देखिए फाइव बाई सिक्स को हम किससे करेंगे, तीस लाने के लिए पाँच से, लेकिन ऊपर और नीचे दोनों को करना पड़ेगा, एक साइड नहीं कर सकते आप। ये कितना हो गया ट्वेंटी फाइव बाई थर्टी, ये बात हुई एक की। अब देखिए थर्टीन बाई फिफ्टीन, इसको नीचे थर्टी लाने के लिए हमें दो से करना पड़ेगा, लेकिन ऊपर और नीचे दोनों साइड करना है। ये कितना आ गया ट्वेंटी सिक्स बाई थर्टी। अब ध्यान से देखिए फाइनल वैल्यू हमारे पास क्या आई है, पच्चीस बाई तीस और छब्बीस बाई तीस, ये दोनों वैल्यूज हमारे पास आ गई हैं आराम से। अब चेक कर सकते हो इनका डिनोमिनेटर सेम है, ठीक है, इसका डिनोमिनेटर इसका डिनोमिनेटर सेम है, तब हम कंपेयर कैसे करेंगे न्यूमरेटर से। अब ये देखिए ये तो है पच्चीस और यहाँ है छब्बीस, तो कौन सा वाला फ्रैक्शन बड़ा होगा, तो ध्यान दीजिए फाइव बाई सिक्स, इससे हमारा पच्चीस आया तो ये छोटा हो जाएगा, किस वाले से, थर्टीन बाई फिफ्टीन। तो ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। तो ऐसे आप बिल्कुल इजी तरह से कंपेयर कर सकते हैं दो fractions को, तीन fractions को भी कंपेयर कर सकते हैं, तीनों का एलसीएम निकाल लेना। तो अगर डिनोमिनेटर सेम आ रहा है तब तो आप बड़ा इजीली बता दोगे सीधा सीधा न्यूमरेटर चेक करके, अगर नहीं आ रहा है तो दोनों का एलसीएम लीजिए फिर उनको कंपेयर कीजिए। तो अगर आप लोगों को आज की ये क्लास अच्छी लगी हो, इंटरेस्ट आया हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दीजिए अपने सभी फ्रेंड्स में, ताकि सभी नई चीज़ें सीख सके मैथ्स में। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।